नमस्कार दोस्तों, आपका इस वीडियो में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, समाज कल्याण विभाग के द्वारा एक आया एक नया अपडेट। दोस्तों, अगर आप एक पेंशनधारी हैं तो दोस्तों पेंशन स्कीम की ताज़ा खबर, ई केवाईसी करना पड़ेगा महंगा। अगर आपके ई केवाईसी नहीं कराई है, अगर आपने केवाईसी, मैंने साफ ही साफ यहाँ पर लिखा है कि केवाईसी ना करना पड़ेगा महंगा और आपके तीन हज़ार, छः हज़ार और नौ हज़ार जो रुपए हैं वो आपके खाते में नहीं मिल पाएंगे। चाहे आपकी वृद्धावस्था पेंशन हो, चाहे आपकी साठ साल पेंशन हो और चाहे आपकी vidhva pension हो। तो ऐसे पेंशनधारी जिनकी पेंशन जो है वो बंद हो जाएगी अगर आपने अपनी ई केवाईसी नहीं कराई। दोस्तों, यह अपडेट आज का नया अपडेट है, क्योंकि यहाँ पर समाज कल्याण विभाग की तरफ से आया सबसे बड़ा अपडेट जो कि आज का अपडेट है। ऐसे पेंशनधारी जिनकी साठ साल पेंशन, वृद्धावस्था पेंशन और vidhva pension आ रही है, या ऐसे पेंशनधारी जिनकी पेंशन रुकी हुई है और अभी तक पेंशन नहीं आई है, तो समाज कल्याण विभाग की तरफ से एक बड़ा अपडेट निकल कर आया है और इनके लिए बुरी खबर है। ऐसे पेंशनधारी जिनकी अभी तक कोई भी पेंशन यानी पिछली जो पेंशन है नहीं आई है और वह पेंशन का इंतज़ार कर रहे हैं, तो दोस्तों अगर आपकी पेंशन नहीं आई है और आप पेंशन का इंतज़ार कर रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि इनकी पेंशन नहीं आएगी, क्योंकि इंतज़ार कर रहे पेंशनधारियों ने अभी तक अपनी ई केवाईसी अपडेट नहीं करवाई है। दोस्तों, अगर आपकी पेंशन नहीं आई है तो आप इंतज़ार ना करें, क्योंकि आपने हो सकता है कि अपनी जो केवाईसी है वो अपडेट ना कराई हो। तो उसके बाद दोस्तों, ऐसे समाज कल्याण विभाग के द्वारा बताया गया है कि ऐसे जिन्होंने अभी तक अपनी केवाईसी अपडेट नहीं कराई है या अपने बैंक से एनपीसीआई लिंक नहीं करवाया है, और साथ ही साथ दोस्तों समाज कल्याण विभाग की ऑफिशियल जो वेबसाइट है एस एस और पी वाई ऑफिशियल वेबसाइट है, वहां पर जाकर उन्होंने अपनी केवाईसी को नहीं कराया है या उनकी कोई भी आ, कोई भी कैसे उनके खाते में नहीं आएगी।
जिन्होंने एस एस पी वाई की जो ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर के वाई सी नहीं कराई है तो उनकी कोई भी पेंशन उनके खाते में नहीं आएगी। तो दोस्तों, आप एक पेंशनधारी हैं तो आप पेंशन पा रहे थे, लेकिन कई पेंशन आपके खाते में नहीं आई हैं और पेंशन नहीं आई है तो अपन आपके लिए समाज कल्याण विभाग ने एक नया अपडेट निकाला है कि आप अपने बैंक जाकर एन पी सी आई ज़रूर करवाएं और साथ ही दोस्तों अपने खाते से आधार कार्ड लिंक करवा दें और साथ ही साथ अपना जो आधार कार्ड है मोबाइल नंबर लिंक करवा दें। और उसके बाद S N P C I S P यानी एस एस पी वाई जो कि मैंने बताया है, इसकी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपनी ई के वाई सी ज़रूर अपडेट करवा दें, तभी रुकी ही जो पेंशन है आपकी आपके खाते में आएंगी। समाज कल्याण विभाग के द्वारा भेजी, भेजी जाएगी। दोस्तों, अगर आप के वाई सी नहीं कराएंगे तो आपकी जो है किस्त समाज कल्याण विभाग के द्वारा नहीं भेजी जाएगी। अगर आप के वाई सी करा लेते हैं तो आपकी जो किस्त है वो आपको समाज कल्याण विभाग के द्वारा भेज दी जाएंगी। अब दोस्तों बात करें, चाहे आपकी vidhva pension हो, चाहे 60 sala pension हो या आपकी viklang pension हो, तो सभी पेंशनधारियों के लिए अपनी के वाई सी अपडेट कराना अति आवश्यक है। तो आज ही अपनी के वाई सी को अपडेट करा दें और साथ ही साथ दोस्तों अपडेट कराने के बाद जो आपकी पेंशन है अपने खाते में, अगर आपकी पेंशन रुकी हुई है तो 2 या 3 पेंशन रुकी हुई हैं तो दोस्तों अगर आपकी एक पेंशन है तो आपको तीन हज़ार रुपये समाज कल्याण के विभाग समाज कल्याण विभाग के द्वारा दी जाएंगी। अगर आपकी पेंशन 2 पेंशन रुकी हुई हैं तो दोस्तों आपको छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे। अगर आपकी जो है कि 3 पेंशन रुकी हुई हैं तो आपको समाज कल्याण विभाग के द्वारा नौ हज़ार रुपये आपके खाते में दिए जाएंगे। समाज कल्याण विभाग आपके खाते में भेजेगी। तो दोस्तों मैं फिर से आपको बता दूं कि अगर आप चाहे कोई भी इन तीनों पेंशन में से कोई भी आप पेंशन पा रहे हैं तो आपको अपनी ई के वाई सी अपडेट कराना अति आवश्यक है। अगर आप इसका जो पेंशन है इसका आप इंतज़ार कर रहे हैं तो आप जो है इंतज़ार करना बंद कर दें, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि आप इंतज़ार कर रहे हों और आपने अपनी के वाई सी ना कराई हो। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप जो है अपनी के वाई सी को अपडेट करा देंगे और आपकी जो किस्तें नहीं आई हैं, चाहे एक किस्त हो, चाहे दो हो, चाहे तीन हो, जितनी भी किस्तें दोस्तों आपकी रह गई हैं तो उसी हिसाब से आपके जो है पेमेंट जो है नौ हज़ार रुपये तक का करीब आपके खाते में आएगा। जो भी रुकी हुई हैं, चाहे अगर आपकी दो किस्तें हैं तो आपके खाते में छः हज़ार रुपये आएंगे, तीन किस्तें हैं तो नौ हज़ार रुपये आएंगे, चार किस्तें हैं तो आपके खाते में बारह हज़ार रुपये आएंगे। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप जो है केवाईसी अपडेट करवा देंगे और इसका आप इंतज़ार नहीं करेंगे कि आपकी जो किस्त है आएगी या नहीं आएगी। अगर आप इन तीनों चीज़ों को अपडेट करवा देते हैं तो आप जो है इंतज़ार कर सकते हैं कुछ दिनों के लिए, तो जो है समाज कल्याण विभाग आपके खाते में आपका पैसा भेज देगी। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे और भी आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। दोस्तों फिर मिलेंगे नए टॉपिक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।